Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है, आज ही अपना 26 जनवरी है और साथ में सरस्वती पूजा भी है। दोनों बच्चे ने खूब धमाके तरीके से आप लोग मनाए होंगे, मैं ऐसा आशा करता हूँ। अब स्टार्ट करते हैं काम की बातें। देखो, कमेंट बहुत सारे बच्चों का ये आ रहा था कि नॉर्मलाइजेशन में आखिर कितना मार्क्स बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, पहला एयरफोर्स का। दूसरी बात करेंगे आज की आपका Navy SSR और आपका एमआर का एडमिट कार्ड कब तक आ जाएगा और साथ में एग्जाम कब होंगे। दूसरा, तीसरा कि क्या मेरे कटअप से कम मार्क्स है तो मैं तैयारी एसआरटी की करूँ कि नहीं करूँ, तीन बातें। और चौथा ये बात है कि आपके लिए मैं एसआरटी का वीडियो डालूँ कि नहीं डालूँ, ठीक है ना। चार बातें बात करेंगे। तो सबसे पहला मुद्दा लेते हैं कि आपका मुद्दा स्टार्ट करते हैं Navy SSR का वैकेंसी तो आ गई है, अब कब से इसका एग्ज़ाम होगा और कैसे तैयारी करें। देखो, सबसे पहले बात है Navy SSR की बात करें तो आपका एग्ज़ाम जो है आपका फेबर-, मिड फरवरी तक एकदम कंफर्म हो जाना है और उसकी एडमिट कार्ड जैसे ही ख़त्म होगी और आपका अगले महीने स्टार्ट होंगे फरवरी का 3 4 5 तक आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। ध्यान रखना, ये सारे एक्सपेक्टेड है और आने ही होंगे, आएंगे ही, ध्यान रखना। और एक चीज़, तैयारी कैसे करें। देखो, तैयारी का एक तो लॉजिक है, या तो आप बेसिक से पढ़े होगे, बेसिक आपका अच्छा नहीं है ना, आप सिर्फ मॉक टेस्ट या कहीं से सीधा सीधा पढ़ रहे हैं यूट्यूब से, सिलेक्शन नहीं होगा। वैसे ये एक्सपीरियंस बता रहा हूँ आपको, सीधा सीधा करना क्या होगा, आपको ये करना होगा कि बेसिक से हर एक सब्जेक्ट को कंप्लीट करना होगा, चाहे वो मैथ्स हो, चाहे आपका वो फिजिक्स हो, मतलब साइंस हो, या आपका जी के जी एस हो, ठीक है ना, या इंग्लिश हो। तो अगर बेसिक अच्छे होंगे तो बहुत ही आगे काम आ जाएगा, ठीक है। तो बेसिक से क्लियर करोगे तभी हो पाएगा। और लास्ट के 10 15 20 दिन मॉक टेस्ट लगाओ, यही एक सॉल्यूशन है तैयारी करने का सटीक तरीके से, और इसके अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं बचेगा, ठीक है ना। तो ये आपको करना ही पड़ेगा, बेसिक से पढ़ना होगा। जिस भाइयों का बेसिक अच्छा है, लगातार आप प्रैक्टिस करो क्वेश्चनों को, बहुत सारे यूट्यूब पे टीचर पढ़ा रहे हो उससे पढ़ो, चाहे मॉक टेस्ट किसी एक परचेज कर लो, किसी भी, मैं ये नहीं बोलता टेक्स्ट बुक, किसी भी चीज़ के फील्ड में जो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देते हैं उनका, जैसे मैंने टेक्स्ट बुक से लगा रहा हूँ तो आप भी टेक्स्ट बुक से लगा सकते हो, चाहे किसी दूसरे ऐप से भी, ठीक है, जिस पे आपको विश्वास हो, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरा कि एयरफोर्स में नॉर्मलाइजेशन मार्क्स कितना बढ़ेगा। बहुत सारे बच्चे करता है। देखो, नॉर्मलाइजेशन मार्क्स का एक फंड है ना कि मान ले सीट शिफ्ट में पेपर आ गया आपके और पेपर में आपने डिफिकल्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया, सही कर दिया, तो आपके और कम गलती किए हो तो आपके 4-5 नंबर बढ़ जाएंगे, ठीक है। एसएससी वाले ऐसे ही करते हैं, आपका भी मार्क्स बढ़ जाएगा और अच्छा खासा बन जाएगा, ठीक है ना। बहुत सारे बच्चे का ये भी कमेंट था कि फिजिक्स में 7 से 8 है, मेरा 9 से 10 है, हो जाएगा नॉर्मलाइजेशन करके। अगर आपके अच्छे क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, अगर नौ ही किए, नौ ही सही है तो ऑब्वियसली बात है बढ़ेगा, ठीक है। अब कुछ बच्चे ये भी बोले कि सब्जेक्ट वाइज बढ़ेगा क्या, ऐसा कुछ मुझे अभी तक पता नहीं है, क्योंकि मैं फेक इन्फॉर्मेशन आपको नहीं दूंगा कि सब्जेक्ट वाइज बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, ठीक है। अब तीसरी बात ये कर रहा है कि एसआरटी के बारे में कि प्रिपरेशन करे कि नहीं करे एसआरटी का, से मुझे लग रहा है मेरा मार्क्स कम जाएगा। देखो, दो माइंड पे मत रहो, सिंपल। एक तो या तो आपको एसआरटी की तैयारी करनी चाहिए अगर आपके थर्टी टू, थर्टी थ्री भी बन रहा है, क्योंकि पिछले बार ट्वेंटी एट का डब गया था, ध्यान रखना। अब फॉर्म भी ज़्यादा थी फिर भी, समझ रहे हो। और पिछली बार किस किस चीज़ों में बच्चे ने आउट हुए थे वही बताऊंगा, ठीक है ना, वो अगले वीडियो में बताऊंगा। तो देखो ध्यान से सुनो कि ट्वेंटी एट का डब गई थी, पेपर का लेवल लगभग सेम था, थोड़ा सा हार्ड था पिछली बार, ये चीज़ ध्यान रखना। और एक और चीज़, अट्ठाईस से प्लस बन रहा है ना, सीधा एसआरटी की तैयारी करो। हाँ, मैं ये गारंटी नहीं कहता हूँ कि आपकी फाइनल सिलेक्शन हो जाएगी, लेकिन इतना ज़रूर करता हूँ, कहता हूँ कि अगर आपकी मान लीजिए सेकेंड फेज के लिए आपका कॉल आ गया तो क्या करोगे, आपका एडमिट कार्ड आ गया तो कम से कम एक्सपीरियंस तो गेन कर पाओगे ना। लड़ना छोड़ देना, गिव अप करना तो सिर्फ अनजानों का काम है। हम तो योद्धा है, हम लास्ट लास्ट मोमेंट पे लड़ते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, आप सेकेंड फेज का अगर अट्ठाईस प्लस बन रहा है एक्स ग्रुप का, आसानी से तैयारी कर जाओ। वाई ग्रुप का थर्टी प्लस बन रहा है, आराम से जाके तैयारी करना स्टार्ट कर दो, ठीक है, एस आर टी का। अब लास्ट चौथा क्वेश्चन, एस आर टी का मैं वीडियो डालूँ कि नहीं डालूँ, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप मैं एस आर टी का वीडियो डाला था, कुछ ही बच्चे जो सिंसियर थे, करीब अड़तीस उनचालीस व्यूज़ है, मतलब व्यूज़ का मुझे कोई टेंशन नहीं, लेकिन आप लोग उस वीडियो को प्यार नहीं दिखाया। शायद हो सकता है कि कल सरस्वती पूजा था, बच्चे बिजी रहेंगे आजकल, इस वजह से नहीं देख पाया, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कल जाके उसे देख लेना। अगर उस वीडियो पे आप देखते हो, प्यार देते हो, तभी मैं उस वीडियो को बना पाऊंगा, क्योंकि उसमें मेहनत बहुत लगती है भाई, कोई भी चीज़ में, ऑब्वियस सी बात है। तो आपको वो अगर प्यार दिखाओगे तो बनाऊंगा, वरना नहीं बनाऊंगा, ठीक है ना। पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करूंगा, इसके लिए टेंशन ना लो, लिंक भी सब दे दूंगा, टेंशन उसकी नहीं लेनी है। तो ये सारी बातों को मैं आज लेकर आया हूँ। आपका जो जो बच्चे Navy SSR को अब टारगेट लग रहे हैं, जिनको पूरा फुल्ली पता है कि मेरा क्लियर नहीं होने वाला है एयरफोर्स, तो ध्यान से एक बार सुन लो, आप अभी से ही, कल से ही लग जाओ, क्योंकि टाइम बहुत कम बचा है। ये ना पता चले कि आपका क्लियर ना कर पाओ एग्जाम को, फिर किसी हो जाए। अगर कुछ बच्चे आपने ट्वेल्थ ही कर रखे होंगे, स्टार्ट किए होंगे, तो देखो आप बहुत सारे बेसिक आपको अच्छा होगा, लगातार मॉक टेस्ट मारते जाओ, साथ में रिवीजन करते जाओ जो आप ट्वेल्थ में पढ़े हो, ठीक है ना। कुछ शॉर्ट ट्रिक भी जानने की कोशिश करो, क्योंकि क्वेश्चन, हर क्वेश्चन आप नहीं अटैम्प्ट कर पाओगे अगर शॉर्ट ट्रिक नहीं जानोगे, क्योंकि ट्वेल्थ में होता है क्या, बच्चे को लेंदी मेथड पता होता है, जिसकी वजह से वो टाइम बहुत ज़्यादा ले लेते हैं। तो बहुत सारी चीज़ों का शॉर्ट ट्रिक भी होता है। तो अगर आपको शॉर्ट ट्रिक भी चाहिए तो ज़रूर मुझे कमेंट्स में बताना, इंटीग्रेशन का बहुत ज़बरदस्त शॉर्ट ट्रिक दूंगा। और इस बार, इस बार एयरफोर्स के पेपर में ऐसा इंटीग्रेशन का ऐसा ऐसा क्वेश्चन आया था जो शॉर्ट ट्रिक से बनने वाला भी था, तो वो भी आपको ज़रूर एनालाइज करवाऊंगा और बोलूँगा कि देखो ये पेपर में आया था ना, ठीक है ना। बहुत सारे बच-, बच्चों ने बताया। तो देखो बहुत हरे हमेशा ना स्मार्ट हार्ड वर्क गधे की तरह काम नहीं करनी होती, कभी-कभी स्मार्ट वर्क भी करना चाहिए, ठीक है ना। तो इसीलिए आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यही सारे बातों को लेकर आया हूँ। अगर चैनल पे नए हो तो भाई को सपोर्ट करो, लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो, बाकी टेंशन नहीं लेनी है किसी भी चीज़ की। अभी हम जस्ट मेहनत करना स्टार्ट किया है, लड़ेंगे, हारेंगे, गिरेंगे, पड़ेंगे, अगर हार ना मानेंगे तो कंफर्म जीतेंगे। हंड्रेड परसेंट की बात बोल रहा हूँ, कंफर्म जीतेंगे। ये बात आप अपने जहन में डाल लो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। हमेशा आप सभी भाइयों को रिपब्लिक डे और सरस्वती पूजा भी है आज, तो सबको ढेर सारी बधाइयाँ। और आप लोग खुश रहो, स्वस्थ रहो और अपने देश के लिए कुछ कर गुजरने का ठान लो, ठीक है ना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।